पत्रकार हो तो क्या हुआ, अगर सच बोलोगे और सही दिखाओगे तो पीटे ही जाओगे। और Prashant Ray, अभी तो तुम पीटे गए हो ना, अगर यही निष्पक्षता और बेबाकी रही तो एक दिन मार दिए जाओगे। नमस्कार, मेरा नाम Kumar Abhinav है और आप Public Platform देख रहे हैं। मार दिए जाओगे कहते हुए अच्छा नहीं लगता, पर हकीकत यही बयां करती है। अगर यकीन ना हो तो संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट को निकाल के देख लीजिए, उसमें लिखा है कि 2014 से लेकर अब तक कम से कम 22 पत्रकार मारे जा चुके हैं। कभी यूपी के गजियाबाद में विक्रम जोशी जैसे पत्रकार को घेर के हमलावरों ने मार दिया, तो कभी सिवान के राजदेव रंजन को किसी बाहुबली विधायक ने मरवा दिया, तो कभी आरा के नवीन निश्चल और विजय सिंह जैसे पत्रकार को स्कॉर्पियो से रौंद दिया गया, तो कभी रीवा में मीडिया राज के रिपोर्टर राजेश मिश्रा की हत्या कर दी गई। कसूर क्या था? कसूर सिर्फ इतना था कि लोकल स्कूल में चल रहे एक धांधली को वो कवर कर रहे थे। तो जब आप कहते हैं ना कि अभिनव जी रोडवा दिखा दीजिए या स्कूलिया दिखा दीजिए, तो सर डर लगता है। हर छोटा चीज कवर करने से पहले डर लगता जरूर है। और आप ही बताइए कि डर क्यों न लगे, डर क्यों न लगे जब बड़े-बड़े न्यूज चैनल में काम करने वाले संदीप कोठारी और जगेंद्र सिंह जैसे पत्रकारों को जिंदा जला दिया गया। जानते हैं क्यों जिंदा जला दिया गया था? क्योंकि एक पत्रकार एक यूपी के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री के खिलाफ फेसबुक पर कुछ पोस्ट लिख दिया था और मंत्री जी इतने नाराज हो गए कि जिंदा उसे जला दिया गया। और तुम Prashant Ray कैमरा और माइक लेके बिहार के सबसे बड़े hospital पीएमसीएच में घुस गए थे और दिखा क्या रहे थे? शौचालय में गुह तैर रहा है, लोग बेड के अभाव में नीचे जमीन पे सो रहे हैं। Prashant Ray, अब इतना सच बोलोगे और इतना सही चीज दिखाओगे तो लाठी तो खाना ही पड़ेगा। लेकिन एक मजे की बात जानते हैं सर, एक ईमानदार पत्रकार लाठी खाने से नहीं डरता है। उसे डर इस बात का भी नहीं लगता कि ईमानदारी की रोटी खाते खाते किसी दिन वो भूखे मर जाएगा। उसे डर इस बात का भी नहीं लगता है कि किसी दिन अपराधी अपराधी तत्वों का वो शिकार बन जाएगा। उसे डर बस इस बात का लगता है कि तमाम तरह के संकट से गुजरता हुआ दूसरों की आवाज बनकर अकेले पूरे सिस्टम से भिड़ जाने वाला पत्रकार जब जरूरत पड़ती है तो खुद को अकेला ही पाता है। डर उसे इस बात का लगता है कि जब उसे जरूरत पड़ेगी तो ना देश उसके लिए एक होगा और ना ही कोई संस्थान। मैं भाषण नहीं दे रहा हूं, हकीकत है। हकीकत है कि नीच और घटिया किस्म का नेता भी मारा जाए ना तो उसके लिए हजारों लोग सड़क पर कैंडल लेके उतर आते हैं। हकीकत है कि जब एक अपराधी मारा जाता है तो सौ सवाल खड़े होते हैं।
लेकिन पत्रकार के मारे जाने पे कुछ नहीं होता है, बस एक छोटी सी खबर। ये ईमानदार पत्रकारों का दर्द है। बाकी Godi media और दलाल मीडिया का तो स्वैग अलग ही है, अलग ही स्वैग है। जिस नेता से बैठ के कठिन सवाल पूछने चाहिए, जिस नेता से बैठ के पूरे काम का हिसाब मांगना चाहिए, उसके साथ ये लोग सेल्फी खिंचाते हैं, उसके साथ बैठ के मस्त रसगुल्ला और चाय पीते हैं। तो खैर मैं बात इनकी नहीं कर रहा, मैं बस दर्शकों से अपील करना चाहता हूं कि अगर आपको लगता है कि कोई, कोई ऐसा डिजिटल मीडिया है, कोई ऐसा संस्थान है जो आपकी आवाज बन के लड़ रहा है, जो पूरे सिस्टम से लड़ रहा है, क्योंकि वो चाहता है कि जमीनी स्तर पर कुछ बदलाव आए, अगर आपको ऐसा कोई भी लगता है, चाहे वो Janta Junction लगे, बिहारी मेल लगे, Public Platform लगे, या भारत का कोई भी छोटा मोटा मीडिया चैनल लगे, तो उसे सपोर्ट कीजिए।